Allahabad University Entrance Exam 2021 एक उम्मीद जगी है उन स्टूडेंट के लिए जिनके मार्क्स मेन कैंपस से थोड़े कम हैं। क्यों उम्मीद जगी है? तो देखिए, आप सभी को पता है कल बीएचयू ने भी अपना रिज़ल्ट जारी कर दिया गया। तो क्या बीएचयू रिज़ल्ट के बाद एयू का कट ऑफ गिरेगा? ये सवाल आप सभी के मन में ज़रूर आ रहा है। मेरी रिक्वेस्ट है उन सभी स्टूडेंट से जो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं कि यदि आपका बीएचयू में हो गया है और आपको बीएचयू से बीए करना है या फिर कोई भी कोर्स से वहाँ पर आपको ग्रेजुएशन करना है या फिर किसी भी मतलब कि पोस्ट ग्रेजुएशन में भी जा रहे हैं, तो आप यदि वहाँ पर ले रहे हैं तो प्लीज़ एयू में काउंसलिंग मत कराइएगा। तो क्योंकि देखिए इसमें कई बच्चों के भविष्य का सवाल होता है, तो आप लोग दो दो जगह काउंसलिंग कराकर और बच्चों के लिए मुश्किलें ना खड़ी करें। रही बात ये कि यदि एयू मतलब कि बीएचयू का रिजल्ट आया तो एयू के कटाफ गिरने की संभावना, तो जी हाँ एयू का कटाफ गिरेगा 10 परसेंटेज जो है ये मान के चलिए बीएचयू रिजल्ट से एयू का कटाफ ज़रूर गिरेगा। मतलब यदि हम देखें बीए का 194 है आपका, जो तीसरा मतलब कि तीस नवंबर को जो काउंसलिंग कराना है वो 194 के लिए बुलाया गया है, तो निश्चित तौर पर जो है अगली वाली जो कटाफ होगी वो इससे कम आएगी और जितना कम होनी चाहिए थी उससे भी 10 परसेंट कम आने की संभावना। उसका कारण है कि ज़्यादातर स्टूडेंट जो हैं वो एयू और बीएचयू दोनों का फॉर्म डालते हैं, तो जिनका बीएचयू में हुआ होगा वो अगर बीएचयू में जाएंगे तो एयू के लिए सीट खाली होती है और उसमें निश्चित तौर पर और बच्चे जो एयू में अपना एडमिशन लेना चाहते हैं उनको मिलेगा। तो मुझसे मुझे मतलब आप सबसे रिक्वेस्ट है जो बीएचयू में कर रहे हैं वो एयू में ना कराएं ताकि और बच्चों का भी फ़ायदा हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और अपडेट के साथ। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।